Yuzi Chahal ने R C B के बारे में कुछ बातें कही हैं और इन बातों ने फैंस को गुस्सा दिला दिया है। बता दें, R C B ने चहल को रिलीज करने के बाद श्रीलंकाई वानिंदु हसरंगा को दस दशमलव सात पाँच करोड़ की बड़ी रकम में खरीदा था, जबकि चहल के लिए तो उन्होंने बिड ही नहीं की। चहल को तकलीफ है कि टीम ने उनसे इस मसले पर बात भी नहीं की। यूट्यूब पर दी रणवीर शो में बात करते हुए चहल बोले, जाहिर तौर पर मैं बहुत दुखी था। मेरी यात्रा आर सी बी के साथ ही शुरू हुई थी। मैंने वहां आठ साल बिताए। आर सी बी ने मुझे मौका दिया, उनके चलते ही मेरा इंडिया डेब्यू हुआ। मेरे वहां से अलग होने पर बहुत बातें हुई। कहा गया कि मैंने बहुत सारे पैसे मांग लिए, लेकिन मैंने उसी वक्त कहा था कि ऐसा कुछ नहीं था। मुझे पता है कि मैं क्या डिजर्व करता हूँ। मुझे बुरा ये लगा कि इस बारे में कोई फोन नहीं आया, कोई चर्चा नहीं हुई। कम से कम बात तो करनी चाहिए थी। अपनी बात आगे बढ़ाते हुए वे बोले, मैंने उनके लिए लगभग एक सौ चौदह मैच खेले हैं। ऑक्शन के लिए उन्होंने वादा किया था कि वो मुझे खरीदने की पूरी कोशिश करेंगे। मैंने कहा ठीक है, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो मैं बहुत गुस्सा था। मैंने उन्हें आठ साल दिए। चिन्नास्वामी मेरा पसंदीदा मैदान था। मैंने इसके बाद आर सी बी कोचेस से कोई बात नहीं की। उनके खिलाफ जब पहला मैच खेला मैंने किसी से बात नहीं की। चहल की बातें सुन आर सी बी फैंस को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने मैनेजमेंट को जमकर सुनाया। एक फैन ने बातचीत की क्लिप शेयर करते हुए लिखा, हमने इस बंदे को खो दिया, क्या घटिया मैनेजमेंट वाली फ्रेंचाइज है। एक दूसरे बंदे ने ट्वीट किया, ठीक है अगर ये उस दिन रिटेन नहीं करना चाहते थे, लेकिन उन्हें ये बात बता देनी चाहिए थी। अगर वो नहीं चाहते थे तो झूठ बोलने की क्या जरूरत थी। एक और फैन ने ट्वीट करते हुए लिखा, ठीक है आर सी बी के ऑल टाइम ग्रेट्स में से एक, बात तक ना करना बहुत खराब है। कोई आश्चर्य नहीं है कि प्लेयर्स इस फ्रेंचाइज की कदर नहीं करते। तो एक फैन ने हसरंगा के सिलेक्शन पर ही सवाल कर दिया। इन्होंने लिखा, लोग सोच भी कैसे सकते हैं कि हसरंगा इस हीरे की जगह ले सकता है। वहीं एक फैन ने लिखा, मुझे पता है कि वो दो हज़ार बीस जितने अच्छे नहीं रहे थे, लेकिन यही हाल तो कोहली का भी था। चहल भी कोहली जितने बड़े मैच विनर थे। हमेशा ही उन पर भरोसा किया और दस में से आठ बार उन्होंने जरूरत के वक्त विकेट दिलाए। मैं किसी भी दिन उन्हें हसरंगा पर तरजीह दूंगा। बता दें कि आर सी बी ने चहल को I P L दो हज़ार इक्कीस के बाद रिलीज कर दिया था। फिर वो राजस्थान रॉयल्स से जुड़े, जहां दो सीजन्स में उनके नाम अड़तालीस विकेट्स हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop sports. शुक्रिया।
शुरू हो गया है यूट्यूब पर Lallantop का नया membership programme L T premium. क्या होगा इसमें? एल टी प्रीमियम मेंबर्स किसी भी प्लेटफॉर्म से तीन दिन पहले देख सकते हैं guest in the news room और किताब वाला जैसे कई शोज। Lallantop के हम सब एंकर्स हर हफ्ते आपसे करेंगे लाइव चैट, देंगे आपके सवालों के जवाब। Lallantop के न्यूज रूम में क्या होता है? अर्ली एक्सेस ब्लॉग में दिखेगी न्यूज रूम की रोचक जानकारी और उठापटक। ये मेंबरशिप लेने के बाद सिने सन्यासी समेत कई नए नवेले पॉडकास्ट भी आप सबसे पहले सुन पाएंगे। जो हमारे नए शोज प्रस्तावित हैं उस पर भी आपकी राय ली जाएगी, खास तौर पर क्योंकि आप हैं हमारे प्रीमियम व्यूअर।
इसके अलावा मजेदार स्टिकर्स के साथ चैट कमेंट करके आप नजर आएंगे सबसे अलग। इन स्टिकर्स का इस्तेमाल आप यूट्यूब के चैट और कमेंट सेक्शन में कर पाएंगे। इस मजे के लिए क्या करना होगा, इस जुड़ाव के लिए क्या करना होगा, जाना होगा Lallantop के यूट्यूब चैनल पर और ज्वाइन बटन को प्रेस करना होगा। फिर सिर्फ उनसठ रुपए महीने में मिलेगा Lallantop आनंद।
एप्पल यूजर नीचे दिए लिंक पर क्लिक कर एल टी प्रीमियम सब्सक्राइब करें।